जय सिया राम दोस्तों, Hindi Granth के एक नए वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक कमेंट का रिप्लाई कर रहे हैं जिन्होंने पूछा था कि हमने सपने में फर्नीचर खरीदते हुए देखा है तो उसका क्या अर्थ है। तो दोस्तों, जो ये पुस्तक है दैनिक जीवन में स्वप्न के फल, इसमें महेशानंद शर्मा जी से लिखी हुई है। इन्होंने कहीं खरीदने का कहीं कोई नहीं दिया है, तो मैं आपको अपने हिसाब से बताऊंगा इसका जितना मुझे अनुभव है। पर पहले इस बुक के बारे में बात कर लेते हैं। आपने कोई फर्नीचर देखा, किसी भी तरह का कोई फर्नीचर देखा जो कि अच्छी हालत में है, तो ये अच्छा गुड लक का संकेत है। तो एक तो ये स्वप्न हो गया। अगर जैसे आप कोई फर्नीचर देख रहे हैं और आपको वो फर्नीचर सपने में देखा और वो मतलब कोई खराब टूट फूट नहीं है उसमें, पुराना नहीं है, नया अच्छा खासा फर्नीचर है, तो वो एक अच्छा स्वप्न है। अगर किसी लेडी ने देखा कि फर्नीचर बेचने का सपना आया है उसको, तो ये पति से मनमुटाव होगा, और पति ने देखा तो पत्नी से मनमुटाव होगा फर्नीचर बेचते टाइम। वहीं अगर आपने देखा कि आपको फर्नीचर खरीदने का सपना आया है, आप फर्नीचर खरीद रहे हैं, तो ये फर्नीचर खरीदने के स्वभाव पर निर्भर करता है, और मेरे ख्याल से इसीलिए शर्मा जी ने इस पर कंटेंट नहीं डाला है। अगर आप बिस्तर खरीद रहे हैं, आपने एक बेड खरीदा, तो ये एक विवाह सूचक स्वप्न है, कोई अच्छे मंगल कार्य का सपना है। घर में कोई फंक्शन हो सकता है, आपका विवाह नहीं हुआ है तो विवाह हो सकता है, विवाह हो चुका है तो बच्चे हो सकते हैं। अगर आपने बेड देखा। अब अगर आपने बेड के अलावा देखा कोई सोफ़ा देखा, तो घर में नए मेहमानों के आने का होता है कि आपके घर में लोगों का आना जाना बढ़ेगा। वहीं अगर आपने देखा कि आप कोई तिजोरी खरीद रहे हैं, तो ये जो स्वप्न है ये पैसों के नुकसान होने का स्वप्न है, अच्छा स्वप्न नहीं है। अगर आपने तिजोरी सपने में खरीदते हुए देखा खुद को, तो ये अच्छा स्वप्न नहीं माना जाता। तो अलग अलग मतलब होते हैं फर्नीचर के। जनरल सेंस में फर्नीचर खरीदना मिश्रित सपना है, डिपेंड करता है कि आपने फर्नीचर में क्या खरीदा है। आपने बिस्तर खरीदा है तो वो अच्छा सपना है, तिजोरी खरीदी है तो वो बुरा सपना है। तो अगर कोई स्पेसिफिक सपना है अगर आपके पास, अगर आपको लगता है कि कुछ खास सपना अलग से आया है, तो वो आप प्लीज़ बताइएगा। पर इन जनरल सेंस में ये अलग अलग सपना अलग अलग हिसाब से आता है। इसके अलावा अगर आपने देखा कि आप फर्नीचर पर बैठे हैं और फर्नीचर आवाज़ कर रहा है, फर्नीचर बैठने से टूट गया, फर्नीचर बैठते ही आप उस पर से गिर गए, तो ये एक बहुत ही ख़राब सपना है। आपने फर्नीचर में सोफ़ा देखा और सोफ़े के गद्दे देखे आपने फटे हुए, तो ये एक बहुत ही ख़राब सपना है। आपने देखा कि आप फर्नीचर बेड पर लेटे हैं और बेड पर लेटे लेटे सो गए हैं आप, ऐसा आपने कुछ सपना देखा, तो ये एक अच्छा सपना है। मैं आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, समझ में आया होगा। पर अगर कोई डाउट है, कोई कन्फ्यूजन है, या इसके अलावा अगर आपको कोई स्वप्न आया है तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिए, जिससे कि मैं आपके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो बना सकूँ।
फर्नीचर के बारे में बहुत ही कम लिखा है पुस्तकों में, पर जितना मैंने पढ़ा है इस पुस्तक के अलावा मैंने आपको बताने की कोशिश करी है। इसके अलावा कोई और आपके पास सवाल हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट कीजिएगा, जिससे मैं उसका समाधान शीघ्र से शीघ्र ढूंढ कर आपको बता सकूँ। दोस्तों, Hindi Granth के Channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग हमारे साथ जुड़ें, हमारी यही मनोकामना है। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय सिया राम।